नमस्कार दोस्तों, Safalta Sutra में आपका हार्दिक स्वागत है। अधिकांश लोग बवासीर से छुटकारा पाने के लिए विभिन्न विज्ञापनों में बताए जाने वाले बवासीर नाशक दवाओं का सेवन करते रहते हैं। वे कभी यह जानने का प्रयास नहीं करते कि आखिर यह कमबख्त बवासीर होती क्यों है। यदि बवासीर एवं इससे होने वाली तकलीफों से छुटकारा पाना है तो बवासीर के कारणों को ही दूर करना चाहिए। मैं उमेश इस वीडियो में बवासीर से बचने एवं बवासीर हो तो उसे दूर करने के लिए कारगर उपाय बताने जा रहा हूं। इन उपायों पर सख्ती से अमल करें, निश्चित रूप से ये बवासीर को जड़ से उखाड़ फेंकने में अत्यंत मददगार साबित होगा। बवासीर का सबसे मुख्य और पहला कारण है लंबे समय तक कब्ज बने रहना। भारी, चिकनाई व खटाई युक्त तला भुना और तेज मिर्च मसालेदार पदार्थों के अति सेवन से पाचन शक्ति कमजोर होती है, जिससे अपच होता है और कब्ज रहने लगता है। मल सूखा व कठोर हो जाता है। आहार को बिना ठीक से चबाए जल्दी जल्दी निगलने के कारण भी कब्ज होता है। यदि अपच और कब्ज पैदा करने वाले इन कारणों को दूर कर दिया जाए तो निश्चित रूप से निन्यानवे प्रतिशत बवासीर रोग होने की आशंका ही नहीं होती। जो व्यक्ति दिन भर बैठे बैठे काम करते हैं, व्यायाम या परिश्रम नहीं करते, विलासिता युक्त आराम तलबी जीवन जीते हैं, वे ज्यादातर कब्ज और इसके बाद बवासीर से ग्रस्त हो जाया करते हैं। बवासीर के अन्य कारणों में जिन्हें घंटों खड़े रहना या भारी वजन उठाने पड़ते हों, जैसे कूली, मजदूर, भारोत्तोलक, ट्रैफिक पुलिस आदि, उनमें भी इस बीमारी से पीड़ित होने की संभावना होती है। मोटापा एवं गर्भावस्था के समय भी बवासीर रोग हो जाती है। मादक द्रव्यों, शराब, मांस, अंडा, चाय, कॉफी, लहसुन, प्याज, मिर्च आदि का अति सेवन, रात्रि जागरण, कब्जनाशक दवाओं का लंबे समय तक सेवन, जंक फूड का बढ़ता चलन भी बवासीर के रोगियों को तेजी से बढ़ा रहा है। चिंता एवं मानसिक तनाव, क्रोधी और ईर्ष्यालु स्वभाव भी कहीं न कहीं बवासीर रोग पैदा करने का कारण बनते हैं, इसलिए इन मानसिक विकारों से बचकर रहना चाहिए। आइए अब जानते हैं बवासीर नाशक गुणकारी सिद्ध होने वाले कुछ रामबाण उपायों के बारे में। बवासीर के रोगी को उन सभी कारणों से बचकर रहना चाहिए जो अपच व कब्ज पैदा करते हैं, अन्यथा इसकी चिकित्सा व्यर्थ ही सिद्ध होगी। Badi Bavasir हो तो सोते समय रुई के फाहे को कांसी सादी तेल में डुबाकर गुदा के मस्सों पर आराम होने तक प्रतिदिन लगाएं। Khuni Bavasir में दुर्वादी घृत रुई के फाहे से लगाना चाहिए। दुर्वादी घृत रक्तस्राव रोकने वाला उत्तम योग है। दिन में दो बार आधे गिलास पानी में दो चम्मच इसबगोल की भूसी घोलकर पीना चाहिए। इससे कब्ज नहीं होता, पेट भली भांति साफ हो जाता है। यह प्रयोग पेट ठीक से साफ होने तक दो तीन महीने तक करते रहें। इसबगोल के सेवन से कोई हानि नहीं होती।
रोज शौच के बाद नारियल का तेल मस्सों पर लगाएं। यह तेल दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता है। मल त्याग के बाद गुदा के आसपास की अच्छी तरह सफाई एवं गुनगुने पानी से सिकाई जरूर करें। यह बहुत लाभकारी है। सुबह शाम शौच के लिए अवश्य जाना चाहिए। एक बात का विशेष ध्यान रखें, शौच करते समय मल विसर्जन के लिए कदापि जोर न लगाएं। बवासीर से बचने के लिए भोजन में रेशेदार पदार्थों जैसे ताजे फल, सब्जियां, अनाज व दालों को जरूर शामिल करें। यह मल को मुलायम करता है, जिससे मल विसर्जन के समय ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता। यदि बवासीर पीढ़ी दर पीढ़ी होता आया हो तो खासकर उन्हें ऐसा आहार विहार और दिनचर्या रखना चाहिए जिससे अपच और कब्ज न होने पाए। भरपूर नींद लें, रात को जल्दी सोकर सुबह जल्दी उठें, प्रतिदिन व्यायाम योगासन करें, प्रातः भ्रमण के लिए जरूर जाएं, तनाव और चिंता से दूर रहें। बवासीर के रोगी क्या खाएं क्या न खाएं। पथ्य: ताजी चपाती, छिलके वाली मूंग की दाल, हरे पत्तीदार सब्जियां, मौसमी फल, दलिया, खिचड़ी, सलाद, दूध चावल की खीर आदि का सेवन करना पथ्य है। ताज़ा, सादा और सुपाच्य भोजन खूब चबा चबा कर खाएं। अपथ्य: लाल मिर्च, तेज मिर्च मसाले, अंडा, मांस, शराब, तंबाकू, खराब तेल में तले पदार्थ, भारी व बासे पदार्थ, बैंगन, आलू, अरबी, मैदे व बेसन के बने व्यंजन, पूड़ी, पराठे, कचौरी, समोसे, गुड़, खटाई व चिकनाई युक्त पदार्थ आदि का सेवन अपथ्य है। रात में देर से सोना, सुबह देर से उठना, देर रात भोजन करना, भोजन करके तुरंत नहाना, भोजन के अंत में पानी पीना, ये सभी अपथ्य है। इन सभी उपायों पर अमल करते हुए पथ्य अपथ्य का सख्ती से पालन करें। बवासीर के कारणों से बचकर रहें तो यह रोग होगा ही नहीं, और जिन्हें हो चुका हो वे बिना इलाज के भी इस रोग से निजात पा सकते हैं। याद रखें, बवासीर से निजात पाने में परहेज का सख्ती से पालन करना दवा से ज़्यादा फायदेमंद होता है। Prevention is better than cure के अनुसार इलाज की अपेक्षा रोग से बचाव करना अच्छा होता है। यदि उपरोक्त उपायों के बाद भी इस रोग से निजात न मिले, रक्तस्राव होता है, तो समझें कि रोग का बल बहुत बढ़ा हुआ है। ऐसी स्थिति में तुरंत बिना संकोच के योग्य चिकित्सक की सलाह लेकर उचित इलाज जरूर कराएं। तो दोस्तों, बवासीर के बारे में यह जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। यदि प्रस्तुति पसंद आई हो तो लाइक करके अपने दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका लाभ व मार्गदर्शन मिल सके। स्वास्थ्य संबंधी विभिन्न विषयों पर जानकारी लगातार मिलती रहे, इसके लिए हमारे चैनल Safalta Sutra को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।